आज का हमारा फर्स्ट वीडियो है ASP.NET MVC architecture series का। इस फर्स्ट वीडियो में हम MVC architecture के बारे में देखेंगे और उसके साथ साथ हम उसके कुछ बेसिक चीज़ें देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। MVC एक आर्किटेक्चरल पैटर्न है और ये काफ़ी सालों से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में यूज़ हो रहा है। इस MVC आर्किटेक्चरल पैटर्न को लगभग हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ करती है। हम इस वीडियो में ये MVC आर्किटेक्चरल पैटर्न को ASP.NET के अंदर देखने वाले हैं। ASP.NET एक वेब टेक्नोलॉजी है और इसमें हम सी शार्प प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि MVC क्या है। MVC ये एक शॉर्ट फॉर्म है। इसमें M का मतलब होता है मॉडल, व्यू का मतलब होता है व्यू और C का मतलब होता है कंट्रोलर। तो बेसिकली MVC ये मॉडल व्यू कंट्रोलर का क्या है, शॉर्ट फॉर्म है। अभी MVC का काम क्या होता है, हम MVC आर्किटेक्चर को क्यों यूज करते हैं? तो MVC आर्किटेक्चरल हमारे एप्लीकेशन को तीन कंपोनेंट्स में सेपरेट करने में मदद करता है। और वो तीन कंपोनेंट्स कौन से हैं? तो वो तीन कंपोनेंट्स है मॉडल, व्यू और कंट्रोलर। अब ये मॉडल क्या होता है, व्यू क्या होता है, कंट्रोलर क्या होता है, वो हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि मॉडल क्या होता है। तो मॉडल मतलब एक ऐसी एंटिटी जो हमारे डेटा के शेप को रिप्रेजेंट करती है। अब इस, इसका मतलब हुआ क्या, तो आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूं। तो मानिए हमारे पास एक डेटाबेस है और इस डेटाबेस के अंदर हमारे पास मानो एक टेबल है और इस टेबल के अंदर हमारे पास तीन कॉलम्स हैं। तो ऐसा समझते हैं कि पहला कॉलम के अंदर हमने आईडी स्टोर किया है, सेकंड कॉलम हमारा नेम है और थर्ड कॉलम हमारा एज है। तो अगर हम सी शार्प के अंदर अगर इस डेटा को रिट्राइव करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, हमें ये वाली वैल्यूज मिलेगी, आईडी, नेम और एज। तो इस आईडी, नेम और एज को स्टोर करने के लिए हमको क्या करना होगा, हमको सी शार्प के अंदर एक क्लास बनाना होगा। हमको सी शार्प के अंदर एक क्लास बनाएंगे, बनाना होगा और उस क्लास के अंदर फिर ये आईडी, नेम और एज को किसी फील्ड्स में या फिर किसी प्रॉपर्टीज को यूज करके हम इसे स्टोर कर पाएंगे।
तो ये क्लास जिसके अंदर हम ये सारी चीज़ें स्टोर कर रहे हैं, तो ये क्लास को हम दूसरे शब्दों में क्या कहेंगे, मॉडल कहेंगे, क्योंकि ये मॉडल हमारे शेप ऑफ डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये मॉडल हमारे इस शेप ऑफ डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये होता है हमारा मॉडल। तो सरल भाषा में मॉडल का मतलब होता है जो कि हमारे डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है। अभी चलते हैं व्यू पे। तो एमवीसी के अंदर व्यू यूजर इंटरफेस को शो करता है। अभी यूजर इंटरफेस होता क्या है? तो जब भी हम कोई वेबसाइट ओपन करते हैं, उस वेबसाइट के ऊपर हमें कुछ कुछ नजर आता है, जैसे कि कुछ इमेजेस रहेगी, कुछ बटन रहेगा, कुछ टेक्स्ट रहेगा। तो जो भी हमें वहां पे दिख रहा है वो क्या है, वो यूजर इंटरफेस है। अभी वो इंटरफेस वहां पे आया कैसे? तो एक्चुअल में व्यू क्या करता है, व्यू मॉडल से डेटा रिट्राइव करता है। जो पिछले इसमें हमने देखा मॉडल, तो मॉडल के अंदर क्या था, डेटाबेस की वैल्यूज थी, या फिर लाइक सिर्फ डेटाबेस थी लेकिन कोई भी दूसरे सोर्स की वैल्यूज हो सकती है। तो व्यू क्या करे, करेगा, वहां से वैल्यू रिट्राइव करेगा और जो भी वैल्यू उसे जो मॉडल से मिल रही है उसे वो क्या करेगा, वो यूजर इंटरफेस के ऊपर दिखाएगा। और फिर बाद में जो यूजर है वो यूजर इंटरफेस को यूज करके, यानी कि एमवीसी के व्यू को यूज करके उस की वैल्यूज को वो रीड कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है, डिलीट कर सकता है। दैट मीन्स कि उसके ऊपर वो अलग अलग ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकता है। तो व्यू एक सिंपल लैंग्वेज में क्या है कि व्यू एमवीसी आर्किटेक्चर के अंदर क्या करता है, वो यूजर इंटरफेस शो करता है। अभी इस व्यू को बनाने के लिए ASP.NET के अंदर, ASP.NET MVC के अंदर HTML, CSS और कुछ अलग कुछ और कुछ सिंटैक्सेस होते हैं, जैसे कि रेजर सिंटैक्सेस, उसका यूज करते हैं। उसका यूज करके हम क्या करते हैं, ASP.NET MVC के अंदर व्यूज बनाते हैं। तो सरल भाषा में अगर हम व्यू कहें तो व्यू क्या है, तो व्यू है हमारा यूजर इंटरफेस। अभी इसके बाद में क्या आता है, इसके बाद में आता है हमारा कंट्रोलर। तो कंट्रोलर क्या करता है, तो कंट्रोलर का काम है यूजर की रिक्वेस्ट को हैंडल करना। तो यूजुअली क्या होता है कि यूजर है ना एक रिक्वेस्ट रेज करता है, उसको हम H double T P request कहते कहते हैं, और उस रिक्वेस्ट को हैंडल करने का काम होता है कंट्रोलर के पास। तो जब भी कंट्रोलर के पास यूजर की रिक्वेस्ट आती है तो उस रिक्वेस्ट को वो प्रोसेस करता है, और प्रोसेस करने के बाद में जो भी अप्रोप्रिएट व्यू रहेगा वो क्या करेगा, वो वो उस यूजर को एज अ रिस्पॉन्स में रिप्लाई करेगा, उसको वापस देगा वो। तो कंट्रोलर का काम होता है यूजर की रिक्वेस्ट को हैंडल करना, और वो रिक्वेस्ट होती है वापस एच डबल टी रिक्वेस्ट होती है वो।
तो controller is a request handler. अभी हमने ये तीनों चीज़ें देखी, हमने मॉडल देखा, हमने व्यू देखा, हमने कंट्रोलर देखा, लेकिन ये आपस में कैसे काम करती है, चलिए वो देखते हैं। तो समझते हैं कि हमारे पास एक यूज़र है और वो यूज़र किसी वेबसाइट को ओपन करने की कोशिश कर रहा है। तो वो क्या करेगा, वो वेब ब्राउज़र यूज़ करेगा और वेब ब्राउज़र के अंदर वो किसी वेबसाइट को ओपन करने की कोशिश करेगा। तो ऐसा समझते हैं कि हमारे पास A B C dot com है और यूज़र ने क्या किया, ब्राउज़र के अंदर गया और वहाँ पे A B C dot com उसने एंटर किया। जैसे ही उसने A B C dot com enter किया तो क्या होगा, सबसे पहले वो जो रिक्वेस्ट है वो जाएगी वेब सर्वर के पास। वेब सर्वर एक ऐसा सर्वर है जहाँ पे हमारा वेब एप्लीकेशन होस्ट हो रहा है। अभी उस वेब सर्वर पे जाने के बाद में वो क्या करने वाला है, वो कंट्रोलर के पास राउट कर देगा रिक्वेस्ट को। दैट मीन्स कि ये जो रिक्वेस्ट है ये किसके पास जाएगी, ये कंट्रोलर के पास चली जाएगी। ये हमारे पास रिक्वेस्ट है, ये किसके पास चलेगी, कंट्रोलर के पास चलेगी। जैसे हमने कंट्रोलर के डेफिनेशन में देखा कि कंट्रोलर का काम क्या है, तो कंट्रोलर का काम है कि यूजर जो भी एच डबल टी पी रिक्वेस्ट भेजेगा उसको प्रोसेस कर, करने का काम है कंट्रोलर का। तो इसके लिए यहाँ पे यूजर ने रिक्वेस्ट भेजा, ये हमारा H double T P request भेजा और ये रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने का काम है कंट्रोलर के पास। इसके, इसके लिए सबसे पहले वो रिक्वेस्ट किसके पास आएगी, कंट्रोलर के पास आएगी। अभी कंट्रोलर क्या करेगा, कंट्रोलर कम्युनिकेट कर रहा, करने वाला है व्यू और मॉडल के साथ। तो वो व्यू और मॉडल के साथ कंट्रोल, अ, कम्युनिकेट करेगा। और व्यू को क्या करना है, व्यू को कुछ व्यू क्रिएट करना है। तो व्यू क्रिएट करने के लिए उसको किसकी मदद लगेगी, उसको मॉडल की मदद लगेगी। तो व्यू भी जाएगा मॉडल के पास, मॉडल से डेटा लाएगा और फिर उस डेटा को यूज करके वो व्यू कंस्ट्रक्ट करेगा। और व्यू कंस्ट्रक्ट करने के बाद में वापस वो व्यू किसको भेज दिया जाएगा, यूजर को भेज दिया जाएगा। तो ये जो व्यू था ये किसके पास चलेगा, यूजर के पास चलेगा। तो हम इसको कहेंगे रिस्पॉन्स। तो इस तरह से एमवीसी आर्किटेक्चर काम करता है। तो इस वीडियो में हमने देखा कि एमवीसी आर्किटेक्चर कैसे काम करता है। अभी अगले वीडियो में हम इसका प्रैक्टिकल यूज देखेंगे। हम विजुअल स्टूडियो के अंदर एक सैंपल एमवीसी एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे, उसका कंप्लीट प्रोसेस देखेंगे कि उसे कैसे क्रिएट किया जाता है।